नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Teaching Wallah पर। मेरा नाम कमलदीप सिंह है। एक बार फिर हम आपके सामने हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेकर। देखो, आप सारे लोग जानते हैं कि डिफरेंट टीजीटी एग्जामिनेशंस या पीजीटी एग्जामिनेशन या पीआरटी एग्जामिनेशंस आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं आपके डी ट्रिपल एस बी में और KVS में और NVS में, ठीक है। लेकिन सबसे पहले कौन सी की वैकेंसी आएगी इसके बारे में कह पाना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन इसी बीच में एक खुशी की खबर मैं आप सभी को देना चाहता हूं KVS के रिगार्ड्स में। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अभी जो है एक टेंटेटिव वैकेंसी की जो लिस्ट है वो जारी करी है, जो उन्होंने अंडर दी प्रमोशन जो है बताया है कि भाई जो प्रमोशन के लिए टेंटेटिव लिस्ट है वो जारी कर दीजिएगा। आफ्टर that जब एक वैकेंट पोस्ट होंगी, कुछ लोगों के ट्रांसफर्स होंगे वहां पर, ट्रांसफर्स के बाद में जो वैकेंट पोस्ट होंगी उनकी सूची बनेगी और उसके बाद में नोटिफिकेशन रिलीज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं इस साल के एंड तक। वैसा कि वैसे भी आप सारे लोग जानते हैं गवर्नमेंट को इस बार चुनाव में सबसे ज्यादा जो बात सुनने को मिली वो यही सुनने को मिली कि रोजगार का मुद्दा सबसे ज्यादा गर्म रहा। अब रोजगार पर ज्यादा ध्यान दिया जा रहा है, हर डिपार्टमेंट को बोल दिया गया है कि रिस्पेक्टेड वैकेंसीज को जो है तुरंत जारी करिएगा, वैकेंट पोस्ट को तुरंत जारी करिएगा और वहां पर वैकेंसीज को निकालने के लिए प्रक्रिया को तेज करने की बात हुई है। तो आइए मैं ऐसा ही एक इंफॉर्मेशन आप सभी को देता हूं। KVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर हम गए, KVS की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक जानकारी आपको देखने के लिए मिलेगी। यहां पर नीचे आएंगे तो देखिएगा, tentative vacancies for the annual transfer 2024, मतलब हर साल जो ट्रांसफर्स होते हैं एनुअल ट्रांसफर के लिए जो वैकेंट पोस्ट होती हैं उनकी लिस्ट जारी हुई है। साथ के साथ में इसमें जो है calendar of activities of the annual transfer, ये पहले जारी हुआ था सबसे पहले कैलेंडर ऑफ एक्टिविटीज, उसमें मेंशन करके बोला गया था कि 10 तारीख तक आप टेंटेटिव वैकेंसीज को दे दीजिएगा। तो 10 तारीख को ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया, इसमें नंबर ऑफ टेंटेटिव वैकेंसीज हैं, किस स्टेट में कितनी वैकेंसीज हैं, किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज अवेलेबल हैं। तो मैं आपको भी दिखाने वाला हूं उस नोटिस को भी। इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो सबसे पहले हम एक नोटिस पर चलते हैं जो जारी किया गया था। सबसे पहले ये नोटिस आपके सामने जारी किया गया था, calendar of the activities for the annual transfer 2024, ठीक है। In continuation to the notification this this dated one six दो हजार चौबीस, the revised tentative dates periods are notified for the following activities for information of the all concerned. Like है, पहला है display of the tentative vacancies. तो टेंटेटिव वैकेंसीज को डिस्प्ले करने का जो डेट था वो 10 जून 2024 मंडे को था, जो कि इन्होंने रिलीज कर दी है। उसके बाद सेकंड है opening of the online transfer portal hosted by NIC for the annual transfer cycle phase 2। तो 11 से 15 जून के बीच में ये चलने वाला है आपका। इसके साथ issue of the transfer order 4 से 5 वीक के अंदर आ जाएंगे, मतलब एक महीने के अंदर आ जाएंगे। तो मान के चलिएगा अगर एक जनरल आइडिया हम यहां पर लगाएं तो जनरल आइडिया के अकॉर्डिंग तो आप खुद देखिएगा, तो 15 जून के बाद एक महीना लगा दीजिएगा, तो 15 जुलाई, तो 15 जुलाई तक इनके ट्रांसफर ऑर्डर्स आ जाएंगे, ठीक है। तो 15 जुलाई तक ट्रांसफर ऑर्डर कंप्लीट होने के बाद में जो वैकेंट पेस्ट पोस्ट होंगी ट्रांसफर के बाद में, उनकी लिस्ट जारी करी जाएगी, जिसके बेसिस पर वैकेंसीज निकाली जाने के चांसेस हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको लेके चलता हूं वैकेंट पोस्ट की तरफ। तो वैकेंट पोस्ट का जो जारी किया गया लिस्ट है आपका, तो वो आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। तो वैकेंट पोस्ट का जो जारी लिस्ट है वो आपके सामने ये रहा, देखो। तो यहां पर आप साफ-साफ देख सकते हैं, इसमें वैकेंट पोस्ट का कंप्लीट लिस्ट यहां पर जारी कर दिया गया है, जिसमें सबसे पहले देखिए किस स्टेट में कितनी पोस्ट हैं, किस जिले में कितनी पोस्ट हैं, किस एग्जाम के लिए कितनी पोस्ट के ट्रांसफर्स हो रहे हैं वहां पर। तो जितने आपके ट्रांसफर होंगे समझिए उतनी ही पोस्ट वैकेंट होंगी पीछे से बैकेंड में भी, तो समझिएगा। तो आगरा की अगर हम बात करते हैं तो आगरा में असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर भी है, इसमें टीचर के लिए भी है, इसमें हर डिपार्टमेंट के लिए है। लाइक देखिएगा, यहां से स्टार्ट करते हैं। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर आपको दिख रहा है बायोलॉजी के लिए, आगरा में कोई वैकेंसी अभी है नहीं। तो जहां जहां जीरो दिख रहा है आगे ये वैकेंट पोस्ट है, जहां जीरो दिख रहा है वहां कोई वैकेंसी नहीं है। अब देखो जैसे कि नीचे आते हैं थोड़ा सा, तो यहां पर सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर की दो पोस्ट आपको दिखाई गई है यहां पर ये, ठीक है, इस तरीके से। टीचर पोस्ट के लिए आते हैं, देखिएगा ये देखो टीजीटी के लिए। अब यहां पर आइए, थोड़ा मैं जूम कर देता हूं इसको, तो थोड़ा मैंने जूम कर दिया इसको। आगरा रीजन में आप देखेंगे ध्यान से, ये ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर यानी टीजीटी के लिए, मैं इसको मार्क कर देता हूं एक बार आपको दिखाने के लिए। तो देखिएगा ये ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए मतलब बहुत बड़ी लिस्ट है ये, मतलब आपको एक वैकेंसी नहीं दिखेगी, बहुत सारी वैकेंसीज हैं इसमें जो ट्रांसफर के लिए निकाली गई है वैकेंट पोस्ट। टीजीटी संस्कृत के लिए आप देखेंगे ये एक पोस्ट यहाँ अवेलेबल है, ठीक है। ऐसे ही देखो ऊपर देखिए आप टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए, टीजीटी मैथमेटिक्स के लिए एक वैकेंट है आपका ट्रांसफर के लिए यहाँ पर, तो यहाँ ट्रांसफर्स आपके हो सकते हैं। इसके पीछे से बैकेंड में पोस्ट क्रिएट होंगी जिनके ट्रांसफर होंगे, वहां से वैकेंसीज क्रिएट होंगी, ठीक है। आप समझिएगा, तो नीचे आप जब जाते हैं ना तो हर सब्जेक्ट की इस तरीके से हर स्टेट की आपको देखने के लिए मिलेगी। जैसे कि अलीगढ़ स्टेशन से देखो ये पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए, ठीक है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर के लिए अवेलेबल सोशल साइंस की वैकेंसी है यहाँ पर, ठीक है, अलीगढ़ के अंदर। तो हर कैंट का, हर जगह का इसमें डेटा पूरा ब्यौरा यहाँ पर दिया गया है। ये मैं बात करता हूँ पूरे 540 पेज की ये पीडीएफ है, पूरे 540 पेज की ये पीडीएफ है। और मान के चलिए इसमें नंबर ऑफ वैकेंट पोस्ट यहाँ पर दी गई है, कहीं पर दो, कहीं पर तीन, कहीं पर एक, कहीं पर चार, इस तरीके से पूरा डाटा इसमें दिया गया है, ठीक है। तो आप ये मान के चल सकते हैं ये प्रोसेस एग्जीक्यूट होने के बाद में, जब ये पूरी प्रोसेस एग्जीक्यूट हो जाएगी उसके बाद में आपकी जो पोस्ट वैकेंट पोस्ट हैं उनके लिए क्रिएट होगी लिस्ट आपकी, जहां पर वैकेंसीज को निकाले जाने के चांसेस हैं। तो कंक्लूजन यहां से ये निकल के आता है, अगर हम इसके कंक्लूजन पर आते हैं तो कंक्लूजन है KVS के टीचर की जो वैकेंसी है वो कब तक निकाली जा सकती है? तो मोस्ट प्रोबेबली अगर हम बात करते हैं तो पीआरटी लेवल पर, टीजीटी लेवल पर और आपके पीजीटी लेवल पर आपके जो KVS की जो वैकेंसीज है, देखो प्रोसेस स्टार्ट हो गई है वैकेंसीज क्रिएट होने के लिए, ऑर्डर ट्रांसफर के भी जारी कर दिए गए हैं। अगले महीने के पंद्रह तारीख तक आपके ट्रांसफर कंप्लीट हो जाएंगे। ट्रांसफर कंप्लीट होने के बाद में वैकेंट पोस्ट क्रिएट होंगी जिनकी लिस्ट डेफिनेटली वहां पर जारी करी जाएगी आफ्टर दैट। तो ये इस साल के एंड तक मैं मान के चलता हूं कि दिसंबर से लेके जनवरी का जो पूरा सेक्शन रहेगा आपका, यानी कि दिसंबर 2024 और जनवरी 2025, ठीक है, ये जो टाइम पीरियड रहने वाला है ये आपके KVS के एग्जाम के लिए रहने वाला है, ठीक है। तो आप अपनी प्रिपरेशन को अगर अभी से करके चलेंगे तो आप सभी के लिए बहुत बेनिफिट यहां पर होने वाला है, क्योंकि आप जब अभी से प्रिपरेशन करेंगे, सिलेबस को टाइमली कंप्लीट अगर आप कर लेंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी at and at the end में, ठीक है। क्योंकि एग्जाम का नोटिफिकेशन आने के बाद डेढ़ से दो महीने ही दिए जाते हैं प्रिपरेशन करने के लिए, और उस दौरान में जो प्रेशर होता है एग्जाम का, उस कंडीशन में हम तैयारी नहीं कर पाते हैं। तो कोशिश करिए जो भी लोग तैयारी कर रहे हैं अभी से अपनी प्रिपरेशन को शुरू कर दीजिएगा, ताकि एट द एंड आपको प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। क्योंकि आजकल भाई पता है जॉब का जो महत्व है वो एक जॉबलेस आदमी से ज्यादा कोई नहीं जान सकता, ठीक है। तो जिसके पास जॉब नहीं है वो जॉब के महत्व को जानता है। तो अभी आपके पास समय है, कोशिश करिएगा, तैयारी करिएगा और एग्जाम क्वालिफाई करिएगा, ठीक है। क्योंकि इसमें आपका सीबीटी एग्जाम के साथ साथ इंटरव्यू और होता है, तो अगर आप अभी से प्रिपरेशन करके चलेंगे तो आप दोनों चीजों की प्रिपरेशन अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। तो जुड़े रहिए Teaching Wallah के साथ में, अपनी प्रिपरेशन करते रहिएगा। उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। So all the best and take care, thank you.